हेलो एवरीवन, ये indianpolity का सेवन चैप्टर है fundamentalrights, और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Article19 को डिटेल में। तो Article19 बहुत इंटरेस्टिंग है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए, ये हमें छः राइट प्रोवाइड करता है, ठीक। पहले जो राइट है कि हम कुछ भी बोल सकते हैं, अपने आप को, अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं। जैसे मैं बोल रहा हूँ तो उसी तरह आप भी बोल सकते हैं कुछ भी और अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो ये राइट हमें दे रहा है Article19, ठीक। पहला पॉइंट इसका ये है। दूसरा है कि हम कहीं भी इकट्ठा हो सकते हैं, किसी का विरोध प्रदर्शन कर सकते हैं, लेकिन हाँ, कंडीशन ये है कि हथियार लेके नहीं कर सकते, मीन्स विदाउट आर्म्स आपको करना है, ठीक। जो भी असेंबली रहेगी वो पीसफुली होनी चाहिए। उसके अलावा हम चाहे तो एसोसिएशन फॉर्म कर सकते हैं, अपना खुद का यूनियन बना सकते हैं, जैसे वर्कर्स का यूनियन होता है, किसान का यूनियन होता है, तो आप अपनी कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ भी फॉर्म कर सकते हैं, ठीक। तो इसका अधिकार आपको Article19 देता है। उसके अलावा आप पूरे इंडिया में कहीं भी फ्रीली घूम सकते हैं। उसके अलावा आप कहीं भी सेटल हो सकते हैं इंडिया में, किसी भी इंडिया के किसी भी पार्ट में आप सेटल हो सकते हैं। आप चाहे तो कोई भी प्रोफेशन चुन सकते हैं कि हम ये काम करेंगे, हम या हम वो काम करेंगे। इसका मतलब लेकिन ये नहीं है कि आप कोई चोरी डकैती करने लगे, मीन्स ऐसा प्रोफेशन जो सही हो। अब ऐसा नहीं कि गलत काम नहीं इसमें आएगा। तो हर अधिकार के साथ कोई ना कोई रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन जुड़ा हुआ है, देखते हैं उसके बारे में। तो देखिए, पहले क्या था कि पहले Article19 में हमें सात अधिकार मिलते थे, लेकिन जब बाद में फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ 1978 में, तो राइट टू प्रॉपर्टी जो हमारा एक अधिकार था, right to acquire, hold and dispose of property, तो उसको फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से डिलीट कर दिया गया, हटा दिया गया। तो अब वो Article19 में नहीं है, ठीक। जैसे पहले था, पहले हमारा राइट टू प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट था, लेकिन उसको डिलीट करके किसमें ऐड किया गया है, तो थ्री थ्री हंड्रेड ए में ऐड किया गया है, ठीक। और ये जो राइट्स आपको Article19 दे रहा है, तो वो राइट्स स्टेट के एक्शन के अगेंस्ट आपको नहीं मिल रहे हैं, मीन्स सॉरी वो मीन्स वो प्राइवेट इंडिविजुअल के अगेंस्ट आपको नहीं मिल रहे हैं। वो अगर स्टेट आपके fundamentalrights को वॉयलेट करता है, अगर स्टेट आपके fundamentalrights को वॉयलेट कर रहा है तो ही ये राइट आपका काम करेगा। अगर सपोज करिए कोई प्राइवेट इंडिविजुअल है, वो आपके इनमें से किसी छः राइट्स में से किसी एक राइट को वॉयलेट कर रहा है, तो आप वहाँ पे जो है सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट नहीं जा सकते। अगर आपके स्टेट के एक्शन की वजह से आपका इनमें से कोई भी अधिकार वॉयलेट होता है तो आप जा सकते हैं, ठीक। और ये राइट्स जो हैं वो केवल अवेलेबल हैं सिटीजन्स को, जो हमारे भारत के नागरिक होंगे, ये राइट्स केवल उनके लिए हैं, ठीक। और उसके अलावा जैसे जो शेयर होल्डर्स हैं for a company but not to foreigners और लीगल पर्सन लाइक कंपनीज और कॉरपोरेशन, तो जो कंपनी के जो शेयर होल्डर्स हैं इंडिया में, तो उनके भी उनको भी ये अधिकार मिले हुए हैं, लेकिन जो फॉरेनर्स हैं, जो विदेशी लोग हैं, उनको ये अधिकार Article19 का अधिकार जो है वो नहीं मिला हुआ है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि स्टेट चाहे तो इस पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। स्टेट कह सकता है कि इस चीज़ की वजह से आप ये चीज़ नहीं कर सकते। जैसे सपोज़ करिए कि आप जो है अगर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और आपने रोड ब्लॉक कर रखा है तो वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में आ जाएगा। मीन्स आप प्रदर्शन कर सकते हैं, आप अपने अधिकारों का यूज़ करिए, लेकिन अपने अधिकार का यूज़ करके आप दूसरे का अधिकार नहीं छीन सकते, वो चीज़ गलत हो जाएगा, ठीक। तो हर अधिकार के साथ कोई ना कोई रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ है। अब देखते हैं पहला हमारा जो राइट है वो है freedom of speech and expression. Means हमें बोलने का अधिकार है, अपनी भावनाओं को एक्सप्रेस करने का अधिकार है, ठीक। तो सभी सिटीजन्स के पास अपनी व्यूज़, ओपिनियन, बिलीफ, तो इन सब चीज़ों को वो बोल करके, लिख करके, या थ्रू प्रिंटिंग जैसे न्यूज़पेपर वगैरह होता है, या थ्रू पिक्चर्स जैसे मूवी वगैरह के माध्यम से हम अपने व्यूज़ को जो है वो एक्सप्रेस कर सकते हैं, लोगों तक पहुंचा सकते हैं, ठीक। तो अब देखिए सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से freedom of speech expression में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो जैसे freedom of प्रेस क्या है, तो freedom of प्रेस जो है वो भी freedom of speech and expression में आता है, ठीक। उसके अलावा जो एड, जो ये सब एड वगैरह आप देखते हैं, तो जो कमर्शियल एड्स हैं वो भी freedom of speech and expression में आते हैं। उसके अलावा rights against tapping of telephonic conversations, means आपकी फ़ोन को टैपिंग गवर्नमेंट करती है तो आप उसके अगेंस्ट भी अप्लाई कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट आप जा सकते हैं, ठीक। उसके अलावा right to telecast, government has no monopoly on electronic media, means आप जो चाहे चीज़ वो टेलीकास्ट कर सकते हैं, बस उससे ये नहीं है कि आप ऐसा कुछ टेलीकास्ट कर दीजिए कि दंगा फसाद हो जाए। मीन्स नॉर्मली आप कुछ भी ऐसा कर, जैसे कि आप यूट्यूब पे वीडियो डाल सकते हैं, ठीक, तो उस पर गवर्नमेंट का कोई कंट्रोल नहीं है। उसके अलावा आप कोई पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हैं, कोई ऑर्गेनाइजेशन फॉर्म कर सकते हैं, उससे आपको कोई नहीं रोक सकता, बना सकते हैं, क्योंकि वो भी आ गया किसमें, freedom of speech and expression में आ गया। उसके अलावा आपको ये भी अधिकार है कि गवर्नमेंट हमारी क्या कर रही है, तो गवर्नमेंट हमारी ऐसा तो नहीं छुप के काम तो कर नहीं सकती भाई। अगर कोई भी राज्यसभा की अगर चलता है या लोकसभा चलता है तो वो सब टीवी पे आता है, ठीक। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये सब आती हैं freedom of speech and expression में। अगर आपको आपको बोलने का अधिकार दिया गया है तो आपको चुप रहने का भी अधिकार मिलता है कि भाई आपका मन आप बोलिए, आपका मन आपका मत बोलिए, दोनों अधिकार है आपके पास। उसके अलावा अगर न्यूज़पेपर है तो अब सरकार ऐसा नहीं कह सकती कि न्यूज़पेपर वालों को कि भैया हमको न्यूज़पेपर छापने से पहले तुम हमको दिखाओगे, हम तुमको बताएंगे कि उसमें क्या क्या छापो क्या क्या नहीं, तो ये चीज़ें नहीं हो सकती हैं। न्यूज़पेपर वाला जो है वो फ्रीली कुछ भी छाप सकता है। उसके अलावा राइट टू डिमॉन्स्ट्रेशन और picketing but not right to strike, ठीक, मीन्स आपको जो है राइट टू स्ट्राइक करने का जो अधिकार है वो इसके अंडर में नहीं मिलता है। अब देखेंगे आगे, स्टेट इन सब चीज़ों पर भी अगर रीज़न दे, एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है, ठीक। तो जैसे किस आधार पर लगेगी, तो अगर इंडिया के सोवरेंटी पे कोई बात आती है, इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया या सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट, या हमारे अगर आपकी बात कुछ आप ऐसा बोलते हैं जिससे हमारे जो विदेशी संबंध है वो बिगड़ते हैं, तो उस पर, या पब्लिक ऑर्डर आपकी किसी आपके कोई कारण कुछ भी करने से अगर पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब होता है तो वहाँ आपके ये अधिकार काम नहीं करेंगे, ठीक। या आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करते हैं, ठीक, मीन कोर्ट की, कोर्ट के जो आदेश हैं उसकी अवहेलना कर रहे हैं तो भी अधिकार काम नहीं करेगा। किसी को डिफेम करते हैं तो भी चीज़ गलत है, ठीक। तो मीन्स अधिकार तो दिए गए हैं लेकिन कहीं ना कहीं इनको एक तरह से रिस्ट्रिक्ट रखा गया है, यहाँ पे कोई ना कोई रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ है। सेकंड देखते हैं, सेकंड है हमारा freedom of असेंबली, मीन्स इकट्ठा होने का अधिकार, आप कहीं भी जो है इकट्ठा हो सकते हैं एक साथ। तो the citizen has right to assemble peacefully without arms, लेकिन आप इकट्ठा होंगे लेकिन आप बिना हथियार के होंगे, ठीक, और पीसफुली होंगे। It include right to hold public meeting, आप पब्लिक मीटिंग कर सकते हैं, आप डेमोन्स्ट्रेशन अपना दे सकते हैं, ठीक। उसके अलावा the freedom can be exercise only on public land and, and the assembly must be peacefully and unarmed. तो जो आप कहीं भी अगर इकट्ठा हो रहे हैं तो ये चीज़ का ध्यान रखिए कि आप पीसफुली वो काम कर रहे हो और आपके पास कोई हथियार ना हो। This provision does not protect violent disorderly riotous assemblies. अब इसका मतलब ये नहीं है कि आप कहीं इकट्ठा हो गए तो आप लगे द-, दंगा फसाद करने लगे, तो वो चीज़ यहाँ पे गलत हो जाएगी, ठीक। आप, आपकी जो एस-, असेंबली होगी वो शांतिपूर्ण होनी चाहिए, ठीक, आराम से, अ, बिना किसी हथियार के आप इकट्ठा होंगे। उसके अलावा रि-, अगर स्टेट चाहे तो इस पर भी, अ, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है on the exercise of right of assembly on two grounds. तो इस पर देखिए, इस पर जो, अ, रिस्ट्रिक्शंस लगेंगे उसके दो ग्राउंड दिए हुए हैं। पहली है sovereignty and integrity of India और दूसरा है कि पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए। अब ऐसा नहीं है कि आप चक्का जाम कर दिए, रोड ही ब्लॉक कर दिए तो लोगों को आने जाने में दिक्कत होगी, तो आप यहाँ तो अपने राइट तो यूज़ कर लिए लेकिन आप दूसरे का राइट को वायलेट कर रहे हैं, तो वो चीज़ आप नहीं कर सकते, ठीक है। और एक चीज़ और, अगर देखिए Article19 में जो भी रिस्ट्रिक्शन लगा, मीन्स Article19 में, अ, जो भी अधिकार मिले हुए हैं उसकी रिस्ट्रिक्शन भी Article19 में ही दी गई है, ठीक। तो और कहीं से हम और किसी आर्टिकल के आधार पे हम इन अधिकारों को नहीं छीन सकते। तो अगर, अ, जो भी Article19 में अधिकार मिले हुए हैं उनकी रिस्ट्रिक्शन भी Article19 में ही है। अब देखिए अंडर सेक्शन 144 ऑफ सीपीसी, जो सेक्शन 144 है सीपीसी का, वो ये कहता है कि मजिस्ट्रेट जो है वो किसी असेंबली को रिस्ट्रेन कर सकता है, आपको मना कर सकता है कि आप, अ, इकट्ठा मत होइए, ठीक। अगर उसको ऐसा लगे कि, अ, मीन्स आपके इकट्ठा होने से ह्यूमन लाइफ को खतरा है या आप कोई, अ, और बवाल कर सकते हैं, तो इसीलिए मजिस्ट्रेट जो है वहाँ धारा 144 जो है सीपीसी की वो लागू कर सकता है। Under, uh, section 141 of Indian Penal Code as assembly of 5 और मोर पर्सन बिकम अनलॉफुल। तो सेक्शन वन फोर्टी फोर, अ, वो सॉरी, वन फोर्टी वन जो है आईपीसी का, वो ये कहता है कि 5 या 5 से अधिक लोग जो है वो इकट्ठा नहीं हो सकते। To resist the execution of any law और legal process, to forcibly occupy the property of some person. अब ऐसा नहीं है कि ज़बरदस्ती आप किसी की प्रॉपर्टी को, अ, भीड़ इकट्ठा करके आप उसको प्रॉपर्टी पे कब्जा कर लें, वो चीज़ गलत हो जाएगा। टू कमिट एनी मिसचीफ और क्रिमिनल ट्रेसपास, अब भी गए भीड़ में इकट्ठा हुए और, और किसी को मार दिए तो वो चीज़ गलत है। To force Some person to do an illegal act. अब आप क्या कर रहे हैं, किसी पर्सन को फोर्स कर रहे हैं कि भैया तुम ये काम करो, तुमको इसका मर्डर करना है, तो आप फोर्सफुली उसे वो काम नहीं करवा सकते, वो चीज़ गलत है। या आप सरकार को ही धमका रहे हैं, या उनके जो जो ऑफिशियल्स होते हैं उनको मीन्स आप धमकी दे रहे हैं, तो वो वो सब चीज़ें जो हैं उसमें गलत हो जाएंगी। थर्ड हमारा राइट है freedom of एसोसिएशन, ठीक। तो सभी सिटीजन के पास ये राइट है टू फॉर्म एसोसिएशन या यूनियन, वो यूनियन बना सकते हैं, जैसे किसानों की यूनियन होते हैं, अधिवक्ता जो होते हैं उनके यूनियन होते हैं, ठीक, या मजदूर यूनियन हो गया, तो यूनियन बनाने का आपको अधिकार देता है Article 19। It include the right to form political parties. आप चाहें तो पॉलिटिकल पार्टीज़ भी बना सकते हैं, आप कोई कंपनी खोल सकते हैं या पार्टनरशिप फर्म खोल सकते हैं, ठीक, कोई क्लब हो गया, ऑर्गेनाइजेशन, ट्रेड यूनियन, ठीक, ये सब चीज़ें जो है आप कर सकते हैं। ये अधिकार आपको freedom of एसोसिएशन देता है, ठीक, जो कि Article 19 में आता है। It not only include the right to start an association or union but also to continue with the association or union as such. Means ये तो अधिकार तो दे ही रहा है आपको कि ठीक है भैया आप यूनियन खोलिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको ये भी अधिकार दे रहा है कि आप उसको और आगे तक बढ़ा सकते हैं, आगे तक चला सकते हैं। Further it covers the negative right of not to form a join association or union. उसके अलावा देखिए इसमें कुछ रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन इसमें भी है, तो जो कि इम्पोज होगी on the size of the right by the state. State reasonable restriction लगा सकता है on the ground of sovereignty और इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया या पब्लिक ऑर्डर या मोर्टेलिटी को लेकर के, ठीक है। तो मीन्स अगर देश पे आपके कोई भी कृत्य से अगर देश को कोई खतरा होता है तो अगर स्टेट चाहे तो आप पे इस अधिकार पे जो है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। Subject to these restriction the citizen have complete liberty to form association or union for pursuing lawful objection and purposes. However the right to obtain recognition of the association is not a fundamental right. अब आप चाहें कि हम कोई यूनियन बनाए हैं तो उसको रिकॉग्निशन मिल जाए तो वो आपका अधिकार नहीं है, वो इसमें नहीं आता। Supreme Court held that the trade union have no guaranteed right to effective bargaining or right to strike or right to declare a lockdown. The right to strike can be controlled by an appropriate industrial law. देखिए सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि राइट टू स्ट्राइक जो है वो आपका फंडामेंटल राइट नहीं है। मान लीजिए कि आप कोई भी कंपनी चला रहे हैं, उसमें कुछ ना कोई वर्कर काम करते होंगे, अगर अगर मान लीजिए आप कंपनी ही बंद कर देते हैं, आप कहें कि नहीं आज से कंपनी नहीं चलेगी, तो जो वर्कर्स हैं उनको तो आ, काम से निकल जाएंगे, अब उनकी जो सैलरी मिले तो, तो मिलेगी नहीं। तो आप क्या कर रहे हैं, आप तो अपना राइट का यूज़ किए, लेकिन यहाँ आप अपने राइट के साथ साथ दूसरे का राइट आप अपना यूज़ करके दूसरे का वॉयलेट कर दिए, तो वो चीज़ आप नहीं कर सकते। तो राइट टू स्ट्राइक जो है वो हमारे फंडामेंटल राइट में नहीं है। अब देखते हैं freedom of movement. मीन्स आप फ्रीली जो है कहीं भी घूम सकते हैं, जो भी सिटीजन है वो पूरे इंडिया के टेरिटरी में कहीं भी फ्रीली घूम सकता है, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में या एक प्लेस से दूसरे प्लेस में कहीं भी जा सकता है, ठीक। This right underlines the idea that India is one unite so far as the citizen are concerned. Thus the purpose is to promote national feeling and not partialism. Means कि देखिए इस राइट का जो पर्पज़ है वो क्या है कि वो आपको एक एकता की भावना दिखाता है। मीन्स आप कहीं भी, चाहे आप किसी भी स्टेट में जाइए, एक एक से दूसरे दूसरे से तीसरे, आप किसी भी स्टेट में यहाँ देखिए पूरी आप, पूरा आप इंडिया घूम सकते हैं। तो ये राइट जो है ये कहीं ना कहीं ये हमें ये एक यूनिटी की भावना दिखाता है। The ground of imposing reasonable restriction on this freedom are two. देखिए यहाँ भी दो, अ, दो तरीके हैं जिससे सरकार चाहे तो इस पर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है। पहला है कि the interest of general public and the protection interest of scheduled tribes. तो जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स है तो उनके लिए यहाँ ये रिस्ट्रिक्शन काम करती है। जैसे अगर आपको अगर ये नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाना है तो वहाँ आपको I L P लगता है, inner line permit. The entry of outsiders in tribal areas is restricted to protect the distinctive culture. और ये जो ट्राइबल एरियाज़ हैं वहाँ जाने से प्रतिबंध है, क्यों? ताकि उनके कल्चर को बचाया जा सके, उनके लैंग्वेज को, उनके कस्टम को, और to, to safeguard, means to safeguard their culture, distinctive जो उनका कल्चर है उसको सेफगार्ड किया सके, manner of scheduled tribes and to safeguard their traditional vocation and properties against exploitation. ठीक है। Supreme Court held that freedom of movement of prostitutes can be restricted. Supreme Court ने यह भी कहा कि जो प्रोस्टिट्यूट्स का जो मूवमेंट है उसको रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है on the ground of public health, public health को देखते हुए और पब्लिक के इंटरेस्ट में इस चीज़ को जो है, मीन्स जो प्रोस्टिट्यूट हैं उनको, उनके मूवमेंट को रोका जा सकता है। The Bombay High Court validated the restrictions on the movement of person affected by AIDS. ऐसे बॉम्बे हाई कोर्ट का एक जजमेंट आया था, उसमें जो एड्स से जो पीड़ित लोग हैं उनके मूवमेंट पे, अ, रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई थी। The freedom of movement has two dimension, एक है इंटरनल और दूसरा एक्सटर्नल। ठीक, इसके दो डायमेंशन है। मीन्स इंटरनल है right to move inside the country, आप अंदर जो है कंट्री में कहीं भी किसी भी स्टेट में जाके घूम सकते हैं। ठीक, उसके अलावा एक्सटर्नल में आता है ऐसा right to move out of the country and right to come back to the country. आपको कंट्री से बाहर जाने का भी अधिकार है और आपको कंट्री वापस आने का भी अधिकार है। Article 19 protects only the first dimension, लेकिन यहाँ पे जो Article 19 है वो प्रोटेक्ट करता है हमारा पहला डायमेंशन, मीन्स इंटरनल जो है, मीन्स हम जो मूवमेंट रखे कर रहे हैं एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, दूसरे से तीसरे स्टेट में, तो, तो हम इंडिया में जो भी मूवमेंट कर रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, तो Article 19 उसको प्रोटेक्ट कर रहा है। ठीक, और जो सेकेंड डायमेंशन है वो प्रोटेक्ट करता है हमारा Article 21। मीन्स, अ, आगे इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, जो मेनका गांधी का के, मेनका गांधी का जो केस हुआ था उसके बारे में, अ, उसको पासपोर्ट केस भी बोलते हैं, तो वो Article 21 में आता है, उसके बारे में आगे देखेंगे। उसके बाद देख, पांचवा देखते हैं, वो है हमारा freedom of रेजिडेंस। मीन्स हम कहीं भी निवास कर सकते हैं, हम कहीं भी अपना घर बना सकते हैं, मकान बना सकते हैं। तो सभी सिटीजन को अधिकार दिया गया है कि वो इंडिया में कहीं भी जाके सेटल हो सकता है। ठीक, the right to reside in any part of the country which means to stay at any place temporarily, आप टेम्परेरी भी रुक सकते हैं, या the right to settle in any part of the country which means to set up a home और डोमिसाइल, मीन्स आप कहीं जाके टेम्प्रेरी भी रह सकते हैं कुछ दिन के लिए, और आप चाहे तो परमानेंट वहाँ पे घर बना के भी रह सकते हैं। This right is intended to remove internal barriers within the country between any part of its states. Means कि ये राइट आपको इसलिए मिला है ताकि जो कंट्री के बीच में एक बैरियर है इस चीज़ को लेकर के वो ख़त्म किया सके, टू प्रमोट नेशनलिज्म, और नेशनलिज्म को प्रमोट करने के लिए जो नैरो माइंडनेस है उसको अवॉइड करने के लिए। इस पर भी देखिए स्टेट जो है रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है ऑन द साइड, और ये लगाएगी अगर मान लीजिए वही जो दो ग्राउंड्स हैं, in interest of general public and protection of interest of any scheduled tribes. The right of outsider to reside and settle in tribal areas is restricted. अब जो बाहर के हैं वो ऐसा नहीं है कि ट्राइबल एरियाज़ में आके अपना घर बना सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, वो अधिकार आपको नहीं मिलता है, ताकि, और ऐसा इसलिए ताकि उनके कल्चर को हम प्रोटेक्ट कर सकें, उनके कल्चर को हम बचा सकें। In many parts of the country the tribal have been permitted to regulate their property rights in accordance with the customary laws and rules. Means देखिए अपने कंट्री के कई पार्ट्स में क्या है कि ट्राइबल एरियाज़ को ये परमिशन दी गई है कि वो जो है अपने प्रॉपर्टी राइट्स को अपने हिसाब से बना सकते हैं और रेगुलेट कर सकते हैं। Supreme Court held that certain areas can be banned for certain kinds of person like prostitute and habitual offenders. तो जिनको हमेशा जो है वो क्राइम करते हैं, जो हैबिचुअल ऑफेंडर्स हैं, जो हमेशा क्राइम ही करते रहते हैं, तो उनको सुप्रीम कोर्ट जो है बैन करता है कहीं कहीं जाने से, और जो प्रोस्टिट्यूट्स हैं उनको भी बैन करता है। From, uh, from the above it is clear that the right to residence and right to movement are overlapping to some extent. दोनों जो हैं वो कॉम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर हैं। अब देखते हैं सिक्स्थ राइट हमारा जो है freedom of प्रोफेशन। मीन्स आप कोई भी प्रोफेशन कर सकते हैं, सभी सिटीजन के पास ये अधिकार है कि वो कोई भी प्रोफेशन की प्रैक्टिस कर सकता है और या वो कोई भी ऑक्यूपेशन कर सकता है, ट्रेड ट्रेड कर सकता है या बिजनेस कर सकता है। और इसमें देखिए स्टेट चाहे तो इसमें भी रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकती है कि आप ऐसा कोई ऑक्यूपेशन या प्रोफेशन नहीं चुन सकते जो कि गलत हो। जैसे आप मान लीजिए कि आप कोई भी ड्रग्स वगैरह लगे बेचने तो वो चीज़ गलत हो जाएगा। तो कोई प्रोफेशन करने का यह मतलब नहीं है कि आदमी लगे ड्रग्स ड्रग्स बेचने, वो चीज़ गलत है। तो प्रिस्क्राइब प्रोफेशनल्स और technical qualification necessary for practising any profession और carrying on any occupation, trade और बिजनेस। कोई भी ट्रेड हो, कोई भी ऑक्यूपेशन हो, बिजनेस आदमी कर सकता है। Carry on by itself any trade, business, industry or service, whether to the exclusion or citizen or otherwise. Thus, no objection can be made when the state carries on a trade, business, industry or service either as a monopoly to the exclusion of citizens or in the competition with any citizen. The state is not required to justify its monopoly. अगर स्टेट भी कोई ट्रेड रूट करता है तो वो भी स्टेट को भी इस चीज़ में मीन्स यहाँ पे freedom of प्रोफेशन में जो है स्टेट को भी छूट मिली हुई है। The right does not include the right to carry on a profession or business or trade occupation that is immoral. अब ऐसा आप कोई राइट नहीं कर सकते जो गलत हो, इमोरल हो, जैसे ट्रैफिकिंग इन वुमेन और चिल्ड्रन। अब जैसे बच्चों की ट्रैफिकिंग या महिलाओं की ट्रैफिकिंग, वो चीज़ गलत हो जाएगा। उसके अलावा जो हार्मफुल ड्रग्स हैं, जो एक्सप्लोजिव एक्सप्लोजिव हैं, उसका बिजनेस नहीं कर सकते। The state can absolutely prohibit these और रेगुलेट देम थ्रू लाइसेंसिंग।